हाई अब्रीवन, I am Advocate सपना कौशिक और आज हम डिस्कुस करने वाले हैं सुप्रीम कोट का एक लैंडमार्क जज्जमेंट जिसमें सुप्रीम कोट ने काफी समय से अलग रहे रहे एक कपल को शादी खत्म करने की पर्मीशन दे दी अपनी आर्टिकल 142 में दी गई पावर् सुप्रीम कोट को दी गई है कैसे यहां पर बिना पती या पतनी की मंजूरी के बिना भी यहां पर डिवॉस हो सकता है यानि कि अगर पती या पतनी में से कोई व्यक्ति राजी नहीं है अपने पार्टनर को तलाग देने के लिए उस केस में भी सुप्रीम कोट अपनी लीगल अपडेट्स दे सकें रीसेंटली सुप्रीम कोट के डिविजन बेंच के सामने एन राजेंदरन वर्सेज एसवली का मामला आया यहां पर इन दोनों की शादी हुई थी और टू थाउसेंड से यह लोग अलग रह रहे थे और यहां पर पती ने फैमिली कोट के सामन ने 2001 मार्च 2001 में डिवर्स पेटीशन फाइल कर दी और फैमिली कोट ने क्रूलिटी के ग्राउंड पर क्रूर्ता के ग्राउंड पर क्योंकि पत्ती पत्नी के बीच बन नहीं रही थी लड़ाई जगड़ा रहता था और दोनों अलग रह रहे थे इसी ग्राउंड पर जुल इसके खिलाफ पती सुप्रीम कोट पहुंचा पती ने सुप्रीम कोट में कहा कि हाई कोट ने फैसला दिया है तलाग की डिक्री को खतम कर दिया है यह गलत है क्योंकि वह पिछले काफी समय से अलग रह रहे हैं और उनकी पत्नी और उनके बीच बनती नहीं लड़ाई जग पिछले को ही इस ट्लाग मिलना चाहिए यह पर सुप्रीम कोट ने कहा कि हिए फैसले के साथ सहमत है वहाई कोट के फैसले को नहीं बलट रहे क्योंकि यहां पर कूर्ता का क्योंकि अफ्टी रेता कोई जगड़ा चाहि unsteur YouTube को राफ ग्ला Sydney क्योंकि को यह पर इतनी कोई द् से कम 20-22 साल उनको अलग रहते हुए हो चुके हैं और अब उनका साथ रहना नामुम्किन है उनकी शादी पूरी तरीके से तूट चुकी है खत्म हो चुकी है अब क्योंकि उनका साथ रहना मुश्किल है इत्ता टाइम हो चुका है इनी सब बातों को देखते हुए सुप्रीम सुप्रीम कोट ने अपनी पावर्स चोंगी उसको Constitution ने आर्टिकल 142 में दी है उनको यूज करते हुए उनकी शादी खत्म करने की पर्मीशन दे दी इस कंडीशन के साथ कि पती अपनी पतनी को 20 लाख रुपे की पेमेंट करेगा आठ हफ्तों के अंदर और जब तक यह पेम कहा कि आर्टिकल 142 में जब शादी इतनी बुरी तरीके से तूट चुकी हो कि अब दो लोगों का साथ रहना एकदम मुश्किल हो चुका है वो दो लोग साथ नहीं रह सकते और पती या पतनी में से कोई सिफ इसलिए तलाक नहीं दे रहा कि वो दूसरे व्यक्ति को सबक सि सकता है और यहीं इस केस में भी यहीं हुआ कि सुप्रीम कोट के डिविजन बेंच ने हाई कोट के फैसले के साथ तो अपनी सहमती जताई कि यहां पर क्रॉयलिटी कोई ग्राउन नहीं है इसलिए डिवोर्स डिक्री जो हाई कोट ने खत्म कर दी थी पलट दी फैमिली लेकिन अपनी पावर्स को यूज करते हुए वह शादी को खत्म करने के लिए निर्देश देते हैं ताकि दोनों के साथ नयाय हो सके क्योंकि दोनों की शादी पूरी तरीके से टूट चुकी है और एक कंडिशन लगा दी कि पतनी को पैसे दिये जाएंगे 20 लाग रुपे और उनके बेटे के सभी हितों का सभी अधिकारों को भी सुरक्षित रखा जाएगा तो आपको ये वीडियो कैसा लगा और आपके नौर मुद्दों पर वीडियो चाहते हैं प्लीज कॉमेंट सेक्शन में बताइए